हेलो दोस्तो मैं हूँ मुकेश कुमार मेरे चैनल एमके एक्जाम प्रिप्रेशन में आप सभी को स्वागत है प्रेंड्स आज हम एक्जाम होंगे जिसमें इसी टेप के प्रस्ण आने की पूरे संभावन आए है आता आप लोग एक्जाम में जाने से पहले इस वीडियो का आउलोकन जरूर कर ले और मेरे पिछले वीडियो को देखने के लिए मेरे लिंक में जाकर डिस्प्रिसन में आप लोग 17 मार्च की पेपर का इनलाइस कर सकते हैं तो आईए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं इस्मृती मंधाना की स्खिल से संबंधित है तो इसका सही एंसर है क्रिकेट वो लेखनी है कि विजडन द्वारा 2018 के लिए लीडिंग विमेन क्रिकेटर इन द वर्ड का सम्मान इस्मृती मंधाना को दिया गया है सेगंड क्योस्चन है ICC 2018 और ODI Player of the Year अवार्ड की से दिया गया है तो इसका एंसर है विराट गोली नेस्ट क्योस्चन है राज्य सरकार का प्रमुक कौन होता है तो राजी की कारे पाली का या समयधानिक प्रमुक राज्य पाल होता है जो मंत्री परिसात की सलाहा पर कारे करता है मतलब यहाँ पर राज्य सरकार को प्रमुक पुछा गया है तो राज्य पाल आएगा और मंत्री परिसात को प्रमुक पुछा जाएगा तो मुख्य मंत्री आएगा भारत खुले में सौच मुक्त कब घोसित हुआ तो 2nd October 2019 को गाधी जी के 51 जयनती पर स्री नायंदर मोधी जी ने गुजरात से भारत को खुले में सौच मुक्त गोसित किया है नेस्ट कोश्चन है गुजरात में मांग महिने में मनाय जाने वाले फसली तेवहर को क्या कहा जाता है तो उत्तरायर कहा जाता है कम्प्यूटर की दिमाग किसे कहा जाता है तो CPU Central Processing Unit को कम्प्यूटर की दिमाग कहा जाता है अर्थाद यहीं पर वो पूरा अपना स्टोरेज भंडारर करता है चपाक फिल्म के निर्देसक कौन है तो इसका सही एंसर है मेगना गुलजार वो लेखनी है कि शपाक फिल्म लच्मी अगरवाल के जीवन पर अधारित है जिन पर एसीड अटेक हुआ था और जिनोंने सुप्रीम कोर्ट में P.I.L. दाखिल किया था कि एसीड की बिकरी पर बेंड किया जाए नेश कोशन है पाबलो पिकासो की शेत्र से संबंधित है तो पाबलो पिकासो पेंटिंग के शेत्र से संबंधित है यह इस पेंडिस से है नेश कोशन है भारत में राष्ट पिता की नाम से कौन जाना जाता है तो फ्रेंट्स यह बहुत ही बेसिक कोशन है हम सबी को पता है कि गांधी जी को भारत की राष्ट पिदा के नाम से जाना जाता है किस कार्य लिए प्रोयक्त होता है तो फायरवाल नेटवर्क सिक्यूरिटी सिस्टम है जो कम्प्यूटर में यूज होता है स्वतंत्र भारत के प्रथम सिच्छा मंतरी कौन थे तो स्वतंत्र भारत के प्रतम सिक्षा मंत्री मौलाना अब्दूर कलाम अजाद जी को बनाया गया था जब हमारा देश अजाद हुआ 1947 में तो सबसे पहले सुर्योदा किस राज्य में होता है तो Grandmaster सत्रयन से संबंदित है 2019 में भारत के सबसे युगा Grandmaster D. Mukes है ये भी एक question बन सकता है कि 2019 में 19 के सबसे युगा Grandmaster इंडिया के कौन है तो D. Mukes next question है अखिल भारतिय भूमी उपयोग तथा तथा मृधा सरवेच्छन संगठन की स्थापना कब होई तो भारती इक्रिसी अनुसंधान परिषत ने 1903 में इस संस्था का इस्थापन किया इस्थापना किया स्वरी PH7 किसका मान है तो PH7 उदासीन होता है और PH7 से उपर जाने पर जो विलियन की प्रकृति है छारी हो जाती है और नीचे आने पर विलियन की प्रकृति अमली हो जाती है और सेवेन रहने पर उदासी न्यूट्रल हो जाता है जैसे वर्षा के जल का पीएच मान साथ होता है पत्तियों में सरकरा का निर्माड कैसे होता है तो प्रकास असलेशन फोटो सिंथेसिस प्रोसेस के दवारा पत्तियों में सरकरा का निर्माड होता है मांट एवरेश्ट पर चड़ाई कीज़श सिकी जाती है तो नेपाल सिकी जाती है क्योंकि मांट एवरेश्ट नेपाल में है इसके उचाई 8848 मीटर है दिलवाडा के जैन मंदिर कहा पर इस्तित है तो मांट आबू राजिस्थान के जगा है सिरो ही वहाँ पर दिलवाडा मंदिर इस्तित है तो इसका सही एंसर है रूस प्यादा की स्खेल से सम्बंदित है तो प्यादा सत्रन से सम्बंदित है जितने भी क्योश्चन है 100% सही है आप लोग इसको आप लोग इसका मैच दूसरे चैनलों से आप लोग कर सकते है क्योंकि जितने भी मेरे फ्रेंड्स जिनके एक्जाम हुआ वो लोग मुझे वाटसप की थुरू सभी क्योश्चन को बताया है और मैंने इसको आप लोग की इनालाइसिस के लिए इस लेक्चर को त्यार किया है तो आप लोग अओ लोगन जरूर कीजिएगा एक्जाम में जाने से पहले नमक का रसाइनिक नाम क्या है तो sodium chloride, NaCl नमक का रसाइनिक नाम है next question है सबसे ज़्यादा uranium का उत्पादन कीज़ देश में होता है तो कजाकिस्तान में सबसे ज़्यादा uranium का उत्पादन होता है और uranium के टॉनिक नंबर 92 होता है जनुवरी 2020 को RBI के deputy governor कौन बने तो माइकल पात्रा को deputy governor बनाया गया है प्रथम चीप आप defense staff कौन है फ्रेंट्स मेरे current affair की lecture में मैंने इस question को आप लोगों को पहले पढ़ा चुका है और वही question SSC ने पूछा है तो जन्रल वीपिन रावाज जी को प्रथम chief defense staff बनाया गया है प्रेंट्स कोवीड 2019 के वाज़ा से अभी SSC ने जितने भी paper है आगामी paper सब को पॉस्पार्ण कर दिया है तो आप लोग SSC के side का उलोकन करते रहे कि इसका exam आने वाले दिनों में कब होगा और 14 अपरेल तक lockdown का सभी पालन करें क्योंकि कोरोना वायरास का कोई भी ऐसा भी एंटिरोड नहीं बनाया गया है इससे बचने का एकी उपाय है कि उचीत रोग थाम किया जाए और घरों से बाहर ना निकला जाए खास दोर से समाजिक जो समाजिक सोसल एक्टिवीटी वाले ज फिज़े था कौन है तो गोवाहाट ये ऐसम में जूत होए था जिसमें महाराष ने 256 पदक हासिल किये सेकड में हरजाड़ा और थर्ड में दिल्ल्य है वित्तिय अपातकाल की सनुछेत में वननित है तो 360 वित्तिय अपातकाल के लिए है राज्य अपातकाल के लिए 356 है औ को विभिन पर इस्थितियों लगाया जाता है जैसे राश्टी आपातकाल को बाह आक्रमड और राज्य आपातकाल को अगर राज्य सासन सासन नहीं चला सकती तब राज्य पलके नुसंसप और राश्ट्पति द्वारा लगाया जाता है और विद्टी आपातकाल भी विभिन करणों से लगा जाता है डाइनामाइट का अविस्कार किस ने किया था तो अलफेट भी नोबल ने 1867 में डाइनामाइट का अविस्कार किया था दूरांट कब 2019 के विज़ता कौन है तो गोकुलम केरला के है ये फुर्बाल ससम्मंदित अवाड है नेश्ट कोचन है सर गारफेल्ड सोबर्स ट्राफी 2019 के विज़ता कौन है तो बेन स्टोक है क्रिकेट की सर गारफेल्ड सोबर्स ट्राफी क्रिकेट के छेतर में दिया जाता है विस्व महिला सतरन चेंपियांशिप 2020 की विज़ता कौन है जू वेंजुन चाइना से फोटो इलेक्ट्रिक एफेक्ट के लिए नोबेल किसे मिला तो अलबर्ट आइस्टिन को 1921 में फोटो इलेक्ट्रिक एफेक्ट की खोज करने के लिए नोबेल पुरुषकार से सम्मानित किया गया पचासवा दाधा साहब फाल के पुरुषकार किस साग्रो या महासाग्रो के जल इस्तर का समानी इस्तर से उपर उठना ततर नीचे गिरना भाटा काहलाता है नेज क्योश्चन है 2019 ASEAN Athletics Championship में भारत की रेंग क्या रही है तो भारत की चोथी रेंग रही है फर्स्ट में बहरीन सेकंड में चीन थी और इसका दोहा कदर में एवजन हुआ था नेज क्योश्चन है ब्लेक फिवर काला जारो किसके करण होता है करण होता है तो इसका सही अंसर है प्रोटो जेवा परजिवी की करण होता है गेरू परव किस हिंदी मेने मनाया जाता है तो कारतिक पुर्णिमा में सीख धर्म के संस्थापक वो प्रथम गुरु नानक देव के जैनती में गेरू परव मनाया जाता है किस अधिनियम के द्वारा भारत का प्रसासन इस्ट इंडिया कमपनी से सीधा ब्रिटिस क्राउन के पास चला गया बारत सरकार अधिनियम 1858 के द्वारा कथाकली ललित कला के कितने रूपो का समंज़ से सयोजन है तो एंसर है पांच रूपो का और यहां कथाकली जो है किरियल करने लिते है और वो पांच रूपो कान से है तो लेटरेचर, म्यूजिक, पेंटिंग, एक्टिंग और डैल्स एक जीवी में कितने एंबी होते हैं तो एकजार चोबीस एंबी होते हैं प्रेंट चे बेसिक क्योशन है आप सभी को पता होगा क्योंकि सभी जीओ यूजर है और बार बार अपने डाटा का सभी चेक करते रहते हैं जीओ एप में जाकर सरकार ने कीस योजना के तहट छोटी उद्ध्योगों को बढ़ावा देने का काम किया है तो एंसर है मुद्रा योजना के तहट जिसका सुरवात 2015 में किया गया इंडिया नेशनल सिक्यूरिटी गार्ड इनेश जी के महाने देशक वर्तमान में कोन है तो अनुकुमार सिंग भारत को अंतीम ODI क्रिकेट वर्ड कप 2019 में किस टीम ने हराया था तो न्यूजिलेंड ने सेमी फैनल में 18 रन से किस ने जीता तो सर्विया ने जीता और जो ATP कप है टेनिस खेल के छेतरे में दिया जाता है तेलंगाना राज कब बना तो 2 जून 2014 को आंधर प्रदेश से अलग करके तेलंगाना राज बनाया गया और अमरावती को इसका राजधानी बनाया जाने के लिए प्रस्तावित है किसका 1949 में राष्टी करण हुआ तो RBI का Reserve Bank Cup इंडिया का एक जन्वरी 1949 को नेशनलाइजन किया गया ICC क्रिकेटर अब दैयर 2019 कौन है तो रुहित शर्मा भारत की सबसे पुरानी परवत सिंखला कौन सी है तो अरावली परवत मला नेशन क्योश्चन है यूनिशिप की स्थापना कब हुई तो 11 दिसंबर 1946 हेट क्वाटर नियूयाक सिटी अमेरिका में है नेशन क्योश्चन है माभयोग प्रस्ताव सबसे पहले 1947 में ब्रिटेन के प्रधान मंत्री कौन थे तो क्लिमेंट एटली ब्रिटेन के प्रधान मंत्री थे जब देश अजाद होगा नेश क्योश्चन है 2019 आई SSF वर्टकप में प्रथम इस्थान कीज़ देश कर रहा तो बारत का और जो आई SSF वर्टकप है वो सूटिंग प्रथिस परधा के लिए जानी जाती है कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है तो फ्रेंट्स जितने भी नदी पूरो दिशा की और बाती है जैसे गोदावरी, क्रिश्चना, मानदी, दामोदर सवान रेखा आदी सभी बंगाल की खाड़ी में गिरती है तो यहां पर आप्षन में क्रिश्चना नदी था तो इसका अंतर क्रिश्चना नदी होगा कीज़ देश की सेना ने 2020 में मानवे चूप की चलते अंजाने में यूक्रेन की विमान को मार गिर आया था तो इसका सही अंसर इरान है और इस वज़ा से दोनों के बीच में तनाव के इस्तती पैदा हो गई थी जो न्यूज में चर्चा में थी और फ्रेंट्स SSC और रेलवे बगरा जो अध्यदी चर्चा में राती है उसी टॉपिक को उठा कर पूछती है एक साथवे विज्ञान कांग्रेश की थीम क्या थी तो साइन सेंटर टेक्नोनाजी रूरल डेवलाप्मेंट नेश कुश्चन है टाइम परसन अब दियार 2019 कौन है तो ग्रेटा थनवर गया सामबर जिल का बारे में क्या सही है बारे में क्या सही है तो आप्सन में था कि भारत की सबसे बड़ी अंतर देशी है खारे पानी की जिल है नेश कुश्चन है कृतिम साधनों दोरा मचली की प्रजनन पालन और प्रत्यार रुपन को क्या कहते है तो PC कल्चर कहते है स्वरी यहां पर तो PC कल्चर कहते है तरग में लोकनी तिक्की सराज जैसे सम्बंदित है तो गोवा से नेश कुश्चन है दोर डेनमा बुद्ध इस टेचू कहां पर है तो थिम्पू भूटान में भुकम किस से नापा जाता है तो सिस्मो ग्राप और जो भुकम की तीवरता है उसको रिक्टर इसके अलसे नापते है तो फ्रेंड्स अगर आप लोग मेरे पिछले वीडियो 17 मार्च इसे सीचेल के इनलाइसिस को नहीं देखे हैं तो लिंक के डिस्क्रिप्शन में जाके आप उसको पहले जरूर देखिएगा और मैं इसके और भी रिजनिंग मैट्स इंग्लिस वगर के जो टॉपिक से उसका भी वीडियो जल्दी प्रोवाइट करूँगा तो प्लीज ट्रेंड्स जो नए हैं वो मेरे चैनल को सब्क्राइब कर ले और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और फ्रेंड्स 14 अपरेल तक सभी को लागड़न का पालन करना है मोदी जी के सम्भोधन का मान रखना है और इसी में भलाई है क्योंकि जान है तो जहान है अगर आपका जान रहेगा तो तहीं कुछ कर पाएंगे और अपने पढ़ाई को जारी रखिए क्योंकि कोई भी कहीं भी कोचिंग क्लासे से चड़िक संस्ता है सभी पे अभी धाराएक से चवालेस की चलते रोक लगा दी गई है तो आप लोग घर में बैठकर आनलाइन इस्टड़ी करते रहिए और अपने पढ़ाई को रेगुलर रखिए थैंक्यू